अतीन्द्रिय सुख किसे कहेंगे? चलो बाबा के शब्दों में सुनते हैं। पंद्रह छ इक्कीस। मीठे बच्चे अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करने के लिए सदा इसी स्मृति में रहो। नोट करते जाएंगे कि क्या क्या सुख अतीन्द्रिय को अतीन्द्रिय सुख कहेंगे कि हम किसके बच्चे हैं। अगर बाप को भूले तो सुख गुम हो जाएगा। अगर बाप को भूले तो सुख गुम हो जाएगा। अच्छा, प्रश्न है, बाप के मिलने की स्थायी खुशी किन बच्चों को रहती है? बाबा को मिलने की स्थायी खुशी, परमानेंट। मिल तो गया बाबा सबको, पर आज खुश है, कल कोई बात हुई नाराज हो जाते हैं। परमानेंट हैप्पीनेस नहीं है। किसको स्थायी खुशी रहेगी?
जो पक्के बच्चे जो पक्के बच्चे होते हैं।
निश्चय बुद्धि।
पक्के बच्चे। बोलो विराली कबन।
महावीर बच्चे होते हैं।
निश्चय बुद्धि बच्चों को।
निश्चय बुद्धि। बड़ा अच्छा क्राइटेरिया आज बाबा ने कहा। जिन बच्चों ने एक से अपने को अपने सर्व संबंध जोड़े हैं। देखो, अगर सुख तो है, स्थायी सुख चाहिए तो एक से सर्व संबंध जोड़ने होंगे। जो एक बाप की याद में रहने की ही मेहनत करते हैं, की ही, अंडरलाइन ही, किसी देहधारी को याद नहीं करते हैं, उन्हें ही स्थायी खुशी रहती है। अगर देहधारी की याद है तो बहुत रोना पड़ेगा। तो एक से सर्व संबंध जोड़ना ही, एक की ही याद करने की मेहनत, किसी तीसरा थर्ड देहधारी को याद नहीं करते। अगर देहधारी की याद है तो बहुत रोना पड़ेगा। हम सब अनुभवी है इसके। विश्व का मालिक बनने वाले कभी रोते नहीं, ये और क्राइटेरिया। अच्छा गीत है, बचपन के दिन भुला न देना। फिर आज हंसे,
कल रुला ना देना।
हम्म,
बचपन के दिन भुला ना देना, आज हंसे कल रुला ना देना। लंबे हैं जीवन के रास्ते, लंबे हैं जीवन के रास्ते, आओ चले हम गाते हंसते। लंबे हैं जीवन के रास्ते, आओ चले हम गाते हंसते।
दूर देश एक महल बनाएं, दूर देश एक महल बनाएं, प्यार का उसमें दीप जलाएं, प्यार का उसमें दीप जलाएं, दीप जला के बुझा ना देना, बचपन के दिन भुला ना देना। रुत बदले या जीवन बदले, रुत बदले या जीवन बदले, दिल के तराने होना पुराने, दिल के तराने होना पुराने। नैनों में बसकर सपन सुहाने, नैनों में बसकर सपन सुहाने, आएंगे एक दिन यही जमाने, आएंगे एक दिन यही जमाने, याद हमारी मिटा ना देना, बचपन के दिन भुला ना देना, बचपन के दिन भुला ना देना। ओम शांति दीदी।
वेरी वेरी गुड ये है बचपन के दिन। थोड़ा सा तो बाबा कहते हैं कि हम बेहद, ये है बचपन के दिन। बाप कहते मीठे बच्चे, हाँ, किसके बचपन के दिन चल रहे हैं? किसी के बड़े दिन भी चल रहे आज के दिन, किसी के बचपन के दिन चल रहे हैं। बचपन के दिन है, पता है ना सबको। ज्ञान का भी बचपना होता है। जब हम नए नए ज्ञान में आते हैं, याद करो वो दिन, कैसा जोश होता है, कितना उमंग होता है पुरुषार्थ का, सेवा का। तो बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों, हम बेहद के बाप के बच्चे हैं, यह भूलो मत। यह भूले तो अपने को रुला देंगे। एक होता है ज्ञान का बचपना और एक होता है संगम युग है ही बचपन के दिन। बचपन के दिन कौन से है? चार साल का होता है तो बच्चा है और सोलह साल का होता है तो बड़े है, ऐसा नहीं। जब माँ बाप के साथ रहते वो बचपन के दिन ही तो है, नहीं होते? जब तक माँ बाप के साथ है बचपन के दिन है। तो शिव बाबा के साथ है। कल ब्रह्मा माँ का पुरुषार्थ किया ना सभी ने, ब्रह्मा माँ साथ है। तो बाबा कहते ये भूलो मत, ये भूले तो अपने को रुला देंगे, छीछी दुनिया में बुद्धि चली जाएगी। बाप की याद रहने से अतीन्द्रिय सुख भासता है, वह सुख बाप को भूल जाने से गुम हो जाएगा। हरदम याद रहना चाहिए कि हम बाबा के बच्चे हैं। हम्म, देखो ये अतीन्द्रिय सुख के सारे आते हैं, वह सुख तो हरदम याद रहे कि हम बाबा के बच्चे हैं, भगवान के बच्चे सोच लो, नहीं तो अपने को रुला देंगे। ये बचपन के दिन बच्चे है, ये फीलिंग होना ही बचपन के दिन है। सब भगवान के बच्चे, सब कहते हैं बाबा। देखो एक्चुअली तो पूरी दुनिया भगवान की बच्ची है, लेकिन क्या उनका बचपन का दिन है?
लगता है उनका बचपन का दिन है। कहते हैं गॉड फादर है, परमात्मा की संतान है, लेकिन वो फील भी तो हो ना, मतलब वो दिखाई भी तो दे ना, माँ बाप दिखाई दे कि वो मैं मेरा माँ बाप के साथ रह रही हूँ।
उनको पता ही नहीं है जी, ये ज्ञान ही नहीं है।
हाँ, तो फिर बचपन भी नहीं हुआ ना। तो जब तक माँ बाप साथ है, जिम्मेवारी उनकी है, तो बचपन के दिन है। ये है बचपन के दिन। और जब तक हम पढ़ाई पढ़ रहे तो बचपन के दिन। और तीसरा बचपन अर्थात जब तक हम बोझ नहीं है हमारे ऊपर, स्वयं का बोझ नहीं है, तो निमित्त भाव है, तो बचपन के दिन। तो ये सब है। जिम्मेवारी जब तक पेरेंट की है तो बचपन के दिन। कहते अभी तक बड़ा नहीं हुआ, खुद दाल आटे का भाव पता होना चाहिए। तो बाबा बैठा है तो कुछ सब बचपन के दिन है। परंतु बाप से रक्षा कब होती है किसको पता भी नहीं है। साधु संत आदि कोई भी नहीं जानते कि हम बाप से, कि बाप से हमको मुक्ति, जीवन मुक्ति कब मिलनी है, क्योंकि भगवान कोई कण कण में कह दिया है। अब तुम बच्चे बेहद के बाप को जान गए हो, मोस्ट बिलवेड बाप। <coughs> सॉरी, उससे प्यारी वस्तु और कोई होती नहीं है। ऐसे बाप को न जानना बड़ी भारी भूल है। शिव जयंती क्यों मनाते हैं, वह कौन है ये भी कोई नहीं जानते। बाप कहते तुम कितने बेसमझ बने हो, माया रावण ने तुमको क्या बना दिया, अभी तुम बच्चे जानते हो यह हमारी जन्मभूमि है। किसकी जन्मभूमि है? यह हमारी जन्मभूमि है। क्या और किसकी जन्मभूमि है?
हम ब्राह्मणों की।
बाबा की।
हम्म, वेरी गुड। कौन सी? बाबा की, राइट बोला। कौन सी जन्मभूमि है?
मधुबन की बात है।
भारत।
भारत।
भारत। बाबा कहते मैं हर पांच हजार वर्ष के बाद आता हूँ। जन्मभूमि को भूल नहीं सकते, चाहे हम बड़े बड़े सिटीज में रहते हो, वो जन्म भूमि जन्मभूमि होती है भारत। वो फिर कह देते चालीस हजार वर्ष बाद जब ये कलयुग पूरा होगा तब आएंगे। चित्र भी दिखाया जाता है त्रिमूर्ति का, चालीस हजार वर्ष। एक्चुअली मैंने आज सोचा कि एक्चुअली क्यों चालीस हजार वर्ष कहते थे, कब कहाँ था द्वापर में। वो तो एक बात है कि भाई अब थोड़ा कम करो, ढाई ढाई हजार कम करो अगर द्वापर में बोला, चलो वो तो कोई बात नहीं। लेकिन जैसे कभी कोई चीज बहुत फिट होती है ना, फर्स्ट क्लास होती है, उस समय हम कहते हैं ये तो इसकी तो लाइफ बहुत बड़ी है, क्योंकि एकदम फिट फर्म परफेक्ट लग रही है।
लेकिन द मोमेंट वो शरीर खराब होने लग जाए, किडनी फेल होने लगे, लिवर फेल होने लगे, फिर हार्ट फेल, वो आर्टरीज की ब्लॉकेज शुरू हो जाए, फिर क्या कहेंगे? फिर ज्यादा लाइफ नहीं कहेंगे। तो जब फिट एंड फर्म था तो कहते थे बड़े लाइफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये बहुत चलेगी, ये चीज बहुत चलेगी, ये शरीर बहुत चलेगा। तो द्वापर में कहाँ था, एक्यूरेट था उनका। पर आज के दिन को देखकर कैसे कह सकते वही फॉर्मूला। इसलिए बाबा कहते हैं तो चालीस हजार वर्ष तो वो कह देते हैं। अच्छा, चित्र भी दिखाया है, त्रिमूर्ति दिखाया जाता है, त्रिमूर्ति का त्रिमूर्ति नाम भी रखा है, त्रिमूर्ति मार्ग है ना, त्रिमूर्ति मार्ग नाम भी रखा है। ये पंडित जवाहरलाल नेहरू कहाँ है भाई, दीपिका बहन बताओ।
दिल्ली में है।
हम्म पंडित जवाहरलाल नेहरू का सामने तीन मूर्ति
मेमोरियल बना।
हाँ, मेमोरियल के वहां है, चौक है, जो चौक है कहते हैं उसमें तीन मूर्ति होते थे, ऐसा कुछ है ना। सो मतलब यही सुना, बस मतलब गहराई से देखा नहीं, लेकिन मैंने इसमें देखा था, मतलब ऐसा सच कुछ सुना था कि तीन मूर्तियां रखी हुई, तो इसलिए उसको त्रिमूर्ति मार्ग कहा जाता। देखना आप आज। <laughs> दीप, तो बाबा कहते हैं त्रिमूर्ति मार्ग नाम भी रखा है, परंतु तीन मूर्ति ब्रह्मा विष्णु शंकर को कोई जानते ही नहीं है। ब्रह्मा क्या करके गए, विष्णु और शंकर क्या करके गए, कहाँ रहते। जनरली त्रिमूर्ति इन्हीं तीन देवताओं के लिए फेमस है, त्रिमूर्ति। तो कहीं भी जैसे इवन लौकिक में भी बोलते हैं ना, मैं हम त्रिमूर्ति है, तो जनरली ब्रह्मा विष्णु शंकर, चाहे वो उस तरीके से फंक्शन नहीं भी हो, लेकिन त्रिमूर्ति मतलब ही ये तीन देवताओं के लिए फेमस है। विष्णु क्या और शंकर क्या करते, कहाँ रहते, कुछ भी नहीं जानते, बिल्कुल ही घोर अंधियारे में है। बाप है रचयिता, उनकी ये कितनी बड़ी रचना है, कितना बेहद का नाटक है, इसमें बेहद के मनुष्य रहते हैं। आज से पांच हजार वर्ष पहले जब सतयुग था, भारत में जब लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो और कोई राज्य ही नहीं था। भगवती श्री लक्ष्मी, भगवान श्री नारायण कहाँ से आए, राज्य करके गए हैं, परंतु उनकी जीवन कहानी तो एक भी नहीं जानते, सिर्फ गाते रहते हैं, हे भगवान दुख हरता सुख करता, परंतु ये किसकी बुद्धि में ही नहीं आता है, वह दुख हरता सुख करता कैसे है।
दुख हरेगा और सुख देगा तो कैसे देगा, और पहले कौन सा दुख हरेगा और कौन सा सुख देगा, ये भी नहीं क्लियर है ना, क्योंकि सबके दुख की डेफिनेशन अपनी और सबके सुख की डेफिनेशन भी अपनी है। तो कौन सा सुख देगा, कौन सा दुख देगा या दुख हरेगा। अच्छा, फिर कौन सा सुख सबको दिया और कब सुख, कब सबका दुख हरा, कुछ भी नहीं जानते। दुख हरता है, फिर क्यों कहते कि भक्तों पर बहुत ज्यादा दुख पड़ते हैं। सोने की परख जितना वो तपता है ना उतना होता है, तो फिर तपाते क्यों है भक्तों को, तपाते क्यों है? मतलब दुख हरने वाला दुख देगा क्या? भगवान इसलिए परीक्षा देता है। तो दो दो बातें नहीं होनी चाहिए ना भाई। बीमारी ठीक करने वाला बीमारी देगा क्या? ऐसे कैसे हो सकता है? तो कहते भगवान परीक्षा भी ले, लेता है, भगवान परिस्थिति देता है, भगवान दुख हरता है। तो ये सब कब किस समय क्या क्या कौन सी बात है, है सब एक्यूरेट, लेकिन कब है कैसा है वो नहीं पता। तुम बच्चे अभी यहाँ राजयोग सीख रहे हो, जानते भगवती राजयोग सीख रहे किस लिए? भगवती लक्ष्मी भगवान नारायण बनने के लिए। कभी सोचा भगवान नारायण बनने के लिए हम सीखेंगे कोई पढ़ाई? भगवती लक्ष्मी ऐसी कोई एक स्कूल है, कॉलेज है? भगवती लक्ष्मी हमारी कॉलेज का नाम, भगवान नारायण, तो ये है हमारी कॉलेज। बोल सकते हो वैसे किसी को। अब प्रिंस प्रिंसेस की कॉलेज मत बोलो। पहले बाबा बोलते बच्चे कि बताओ किसी को, हम प्रिंस प्रिंसेस बनने की कॉलेज में जाते हैं, वो प्रिंस प्रिंसेस की कॉलेज है।
फिर तो हम वही भक्ति मार्ग वाले हो गए, भगवान नारायण बोल दिया तो। भगवान नारायण कैसे हैं?
नहीं, बनने के लिए, हाँ वही भगवती बोला ना। अब इसमें भगवान वर्ड उस वे से नहीं लिया है बाबा ने, भगवती और भगवान उस तरह से। जब उसको भगवती कहा तो गॉड की कोई पत्नी थोड़ी होती है वैसे भी, उस तरीके से। फिर हम सुना सकते हैं ना उनको, हाँ, क्योंकि उनका नाम ले लिया ना, फिर इजी हो जाता है उनको, वो सुनने के लिए रेडी हो जाएंगे। फिर आठ जन्म सतयुग में पूरे करके फिर राम सीता के राज्य में आने वाले हैं। इक्कीस जन्म के लिए बेहद की राजा तुम यहाँ स्थापन कर रहे हो। बिल्कुल तुम भगवती भगवान स्वर्ग के मालिक बन रहे हो। स्वर्ग कोई आसमान में नहीं है, यह भी किसको पता नहीं है। हम्म, स्वर्ग आसमान में है। दो बातें हैं, एक है स्वर्ग मतलब ऊपर की स्थिति नॉर्मली, कि जहां सब आत्माएं श्रेष्ठ होती है। दूसरा स्वर्ग मतलब परमात्मा का धाम, वो ऊपर है। तो अब जैसे कोई कह दे दे दिल्ली, ये कह दो कि दिल्ली में रहते हैं तो उससे थोड़ा एग्जैक्ट पता चलता है। तो दिल्ली कितनी बड़ी है, नॉर्थ है, साउथ है, वेस्ट है, ईस्ट है, क्या है? तो इसी तरह कह दिया ऊपर, क्योंकि समवेयर पता है कि ऊपर की स्थिति है। तो बाबा इसलिए कह रहे हैं स्वर्ग कोई आसमान में नहीं है, यह भी किसको पता नहीं है, बिल्कुल ही तुच्छ बुद्धि है। कहते फलाना स्वर्ग पधारा, परंतु समझते कुछ नहीं। अच्छा, क्या क्रिश्चियन बौद्धी सब हेवन में जाएंगे? तो क्या फिर मैं, मुझे ये संकल्प है, अभी किसी का था, तो हमने कहा कि ये संकल्प करो कि वो आत्मा भगवान के गोद में है, ये तो ठीक है, शिव बाबा के गोद में हर आत्मा जाती है। अगर हम उस इमर्ज भी करना है, चाहे वो अज्ञानी है, शिव बाबा की गोद में है, पर स्वर्ग में है ये रॉन्ग है। ये तो इमर्ज कर सकते ना, बाबा तो बुलाता ही है। कोई भी बच्चा है ऊपर जाए, हम भोग लगाए बाबा को, उस आत्मा के नहीं, बाबा बुला लेता है। तो ये फील करो कि वो आत्मा परमात्मा के साथ है, ये ठीक है। तो बाबा कहते परंतु समझते कुछ भी नहीं है। अच्छा, क्या क्रिश्चियन बौद्ध सब हेवन में जाएंगे? वह बाद में आकर अपना धर्म स्थापन करते हैं, तो फिर वह स्वर्ग में कैसे आ सकते? स्वर्ग किसको कहा जाता है ये भी उनको पता नहीं है। सन्यासी लोग कहते जोत जोत समाया, वो स्वर्ग में क्यों आ नहीं आ सकते? क्योंकि और बाबा ने कहा वो ध, वो अपना धर्म स्थापन करते, तो इसलिए वो स्वर्ग में क्यों नहीं आ सकते? क्या कनेक्शन है? नया बताया कोई उसका। वो धर्म स्थापन करते, वो क्यों नहीं स्वर्ग में आ सकते?
क्योंकि वो आए थे द्वापर में ही 84 इयर्स कंप्लीट नहीं किए थे।
हम्म हम्म हम्म।
नहीं
एक और एक फंडामेंटल लॉ, राइट है, इसी के बाद नेक्स्ट लॉ।
वो प्योर आत्मा ऊपर से सीधे आती है।
राइट राइट. धर्म स्थापन करने के लिए क्या चाहिए?
प्योरिटी।
डायरेक्ट परम धाम से। बीच में कहीं आ गए तो फिर धर्म स्थापन नहीं कर सकते। हम्म। तो इसलिए अगर वो स्वर्ग में आ जाए तो धर्म स्थापन नहीं कर सकते। क्लियर हुआ सबको?
और उन्होंने ज्ञान भी तो पूरा नहीं उठाया है, उन्होंने सिर्फ एक वची उठा लिया है।
हाँ वो भी है, हाँ मतलब सब कनेक्टेड हो गया ना फिर तो। तो स्वर्ग किसको कहा जाता है ये भी पता नहीं। क्लियर हुआ दीपिका बहन? धर्म ये फंडामेंटल लॉ समझ लो, जो भी धर्म, संन्यास धर्म है, शंकराचार्य जी है, बौद्ध है, उन वो आत्मा को परम धाम से ही आना पड़ेगा। बीच में से वो, वो स्वर्ग में आके फिर बाद में द्वापर में धर्म नहीं स्थापन कर सकते। इसलिए तो हम लोग धर्म नहीं स्थापन करते हम सभी।
क्योंकि हम लोग आ चुके हैं ऑलरेडी, कितने ढाई हजार साल तो बिता चुके हैं, अब नहीं धर्म, अब वो आत्मा में पावर नहीं होती, उतनी पावर नहीं होती, क्योंकि धर्म स्थापन करने के लिए पावर चाहिए। ज्योति में मिल जाए तो बाबा कहते, कोई फिर कहते निर्वाण धाम गया, निर्वाण भी तो लोक है ना, वो तो निवास स्थान है, ज्योति ज्योत में लीन होने की बात ही नहीं। ज्योति में मिल जाए तो फिर तो आत्मा ही खत्म हो जाए, खेल ही खत्म हो जाता है। इस ड्रामा से कोई भी आत्मा छूट नहीं सकती, कोई भी मोक्ष को पा नहीं सकते। सबको ये क्लियर है? मोक्ष की इच्छा नहीं है ना किसी को? गीत का अर्थ भी कोई नहीं समझते, ना जीवन मुक्ति का अर्थ समझते, ना आत्मा परमात्मा का अर्थ समझते। बाप कहते तुम्हारी शक्ल तो मनुष्यों की है, जो इन देवताओं की भी थी। शक्ल हमारी और देवी देवताओं में क्या फर्क है? मतलब एनाटॉमी और फिजियोलॉजी तो राइट है बायोलॉजिकली। उन्हों का ढाई हजार वर्ष चला राज्य, बाकी ढाई हजार वर्ष की बात है जिसमें और सब धर्म आते हैं। पांच हजार वर्ष के बदले मनुष्य कह देते लाखों वर्ष कल्प वृक्ष की आयु है, परंतु तुम्हारी बात समझने के लिए भी नहीं आएंगे। हाँ आएंगे भी वही, भाई बोलो, आएंगे भी वही, सबको फिट कर देते बाबा ये बात। इस ज्ञान में कौन आएंगे?
जो कल्प पहले आए थे।
जो जो कल पहले जो सतयुग
पहले आए।
हाँ, कई होते अपने रिलेटिव्स को भेजते, कोर्स चलते हैं, भाई ये कोर्स है वो कोर्स है ज्वाइन कराओ, फिर रोज फोन भी करते आओ आओ या फिर नहीं आते, मतलब आ जाते धक्के से चलती है गाड़ी थोड़ी थोड़ी, कितने दिन धक्के से चलेगी।
त्रेता की आत्मा है।
फिर हम कहते हैं भाई भाई जिसका सतयुग में पार्ट ही नहीं होगा, त्रेता में पार्ट नहीं होगा, फिर हम नहीं आएंगे ना। वो ये नहीं, हताश नहीं होना है कि भाई क्या देखो कितना कुछ फायदा नहीं। उस आत्मा वो उस आत्मा की भी व्यवस्था है ना, अगर नहीं पार्ट है तो वो भी बेचारी क्या करेगी। <laughs> किसी का दोष नहीं, इसलिए बेस्ट है ड्रामा, बहुत एक्यूरेट है। आएंगे भी वही जिन्होंने कल्प पहले आकर समझा होगा। पहले तो समझाना है, एक है हद का संन्यास, जो सन्यासी लोग घर बार छोड़ जाए जंगल में रहते, पहले पहले वो सतो प्रधान थे, फिर अब तमो प्रधान बने। देखो सन्यासी लोग घर बार छोड़ जाए जंगल में रहते, पहले सतो प्रधान थे, फिर अब तमो प्रधान बने, तो जंगलों से लौट कर आए, बड़े बड़े महल बनाए हैं। नहीं तो पहले द्वापर युग के सन्यासी और कलयुग के शुरू के भी जंगल वहीं रहते थे। लास्ट फिफ्टी सेवेंटी इयर्स में ऐसा हो गया। फिर ऐसा सुनते ना लोग कहते बहन ब्रह्मा कुमारियों के भी तो महल है, बड़े बड़े सेंटर है। फिर क्या कहेंगे बताओ, क्या जवाब देंगे, क्या जवाब देंगे बोलो गुलाब भाई दमिल।
सेवा के लिए।
कोई जवाब नहीं, बोलेंगे तो सही ना।
बाबा का घर है।
बाबा का घर तो है, लेकिन इतने बड़े बड़े क्यों बनाए तुम? त्याग तपस्या की बातें करते हो और बड़े बड़े घर बना रहे हो।
अब स्टूडेंट्स को एकोमोडेट करते हैं ना जी, जब क्लास वगैरह करते हैं तो।
हम
सेवा के अर्थ बनाया ना, सेवा के
ठीक है, चलो चलो हम लोग
ऐशो आराम, कोई ऐशो आराम के साधन नहीं है, बस अब हाइजीनिक है।
हाइजीनिक है तो ऐसे कर सकते हैं ना कि शहरों में बड़े बड़े ये स्थान रखे, बहनें थोड़ा दूर
सेवा के लिए बनाया है।
पर बनाते यहाँ पर नहीं है।
रहे। हम्म, देखो यहाँ हमारा कंसेप्ट फर्स्ट ऑफ ऑल निवृत्ति मार्ग नहीं है, प्रवृत्ति मार्ग है। और प्रवृत्ति मार्ग मतलब ही इकट्ठा रहना है, हम अकेले अकेले रहते नहीं है, फैमिली है, सिस्टम है। और दूसरा है क्योंकि हमको सबके बीच रहकर काम करना है, तो हमारा परिवार है इन द सेंस कि इवन जो रहने वाले सात सात आठ आठ दस दस हजार सौ सौ सब इस तरह रहते हैं। और फिर दूसरा हमारा रेगुलर सत्संग का स्टाइल है, और 365 डेज वही, वही आ सकता है व्यक्ति जो एक्सेसिबल हो। जंगल में है, वहां क्या था, वो आते थे कभी-कभी तो अलाउ करते थे, हाँ, महीने में जाना है, एक साल में एक महीना जाना है, ठीक है। अगर 365 दिन जाना है तो रोज तो जंगल इतना दूर जा नहीं सकते ना। इतना 10-15 मिनट का भी रास्ता है तो कहते हैं 5 मिनट वाला सेंटर ठीक है। तो इस कारण ये रेगुलरिटी के लिए शहरों के बीचों बीच, मतलब एवरी एरिया में सेंटर, तो ये रीजन है। तो बाबा के
जैसे स्कूल्स के लिए एक रिक्वायरमेंट होता है कि वो दीदी स्कूल्स का एक रिक्वायरमेंट होता है कि वो असेसिबिलिटी हो, तो वैसे ही हमारे स्कूल्स हैं, ये फर्क है।
हाँ, राइट, हाँ एग्जैक्टली। ये कुटिया नहीं है, जंग वो नहीं है, प्रवृत्ति मार्ग है, स्कूल है, एजुकेशन है, पूरा है। फिर अब तमो प्रधान, तो जो इन, इन सन्यासियों ने भी पवित्रता के आधार पर भारत को थमाया जरूर है, भारत की सेवा की है पवित्रता के कारण। ये सन्यास धर्म नहीं होता तो भारत एकदम विकारों में जल मरता, पतित बन जाता। यह भी ड्रामा बना हुआ है। उन्हों पहले पवित्रता की ताकत थी, इसके कारण भारत थमा हुआ था, जिससे भारत को थमाया है। इन देवताओं का जब राज्य था तो भारत कितना साहूकार था, इन्हों के इतने बड़े-बड़े हीरे जवाहरों के महल थे, वो सब कहाँ गए? सब नीचे चले गए। लंका और द्वारिका के लिए कहते हैं समुद्र के नीचे चली गई, अभी तो है नहीं। सोने की, सोने के महल आदि सब थे। जब मंदिरों आदि में हीरे जवाहरत लगा सकते हैं, सुनो, कहते लंका में क्या था? हिरण भी सोने का। <laughs> सोने का हिरण, सोने की बाकी सब तो द्वार, सोने की द्वारिका, सोने की लंका, लेकिन जानवर भी सोने के। तो बाबा कहते देखो द्वापर युग में जब मंदिरों आदि में हीरे जवाहरात लगा सकते हैं, तो फिर सोचो ढाई हजार साल पहले वहां क्या नहीं होगा। हम्म, सोचा कभी क्या नहीं होगा। हेमलता बहन कहाँ है? ये देखो हीरे जवाहरों के टाइम तो रहे नहीं हीरे जवाहरातों वाले, फिर फायदा क्या? तो बाबा कहते वहां क्या होगा सोचो, कितनी तुम बच्चों को खुशी होनी चाहिए। बाबा फिर से आया, कहते हैं बाप को याद करो, याद एक को ही करना है जिससे विक्रम विनाश होते हैं, परंतु वह भूल जाते हैं और देहधारी को याद की जा कोई और देहधारी की याद आ जाती है। देहधारी की याद से कुछ भी फायदा नहीं है। बाप कहते मामे कम याद करो, चलो आ जाओ भाई मामे कम। इमीडिएटली बाबा और मैं, ब्रह्मा माँ मेरे एकदम बाजू में, बाबा की पावरफुल दृष्टि। संकल्प देते हैं मेरे तो एक दूसरा ना कोई। ओके, तो बाबा कहते देहधारी की याद से कुछ भी फायदा नहीं। बाप कहते मामी कम याद करो, किसी भी देहधारी को याद नहीं करो। हम्म, बाबा का फेमस स्लोगन, अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, बीवी मरे तो भी हलवा खाना। पुराने तो खैर जानते ही है, नयों को पता है। केशव बहन है, बताओ केशव बहन बोलो इसका मीनिंग क्या है? अम्मा मरे तो हलवा खाओ।
देहधारियों में दिल नहीं लगाना दीदी।
हाँ वो तो ठीक है, ये ये हलवा की हलवा क्यों खाना है? मरे और हलवा खाओ, उसी दिन भी खा लो, चौथे दिन तो मिलता है।
बाप बाप के पास जाना है।
अच्छा अच्छा, किसको पता है नए में? नहीं मालूम। मनु मनु बहन, दीपिका बहन <laughs> नहीं पता, बोलो भाई, चलो जिसको पता है बताओ।
नष्ट मोहा।
हर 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 परिस्थिति में खुश रहना।
हम्म हम्म हाँ।
एवरी हाँ।
कंटेक्स्ट कंटेक्स्ट कौन सा?
जब जसोदा बहन ने शरीर छोड़ा था ब्रह्मा बाबा की युगल ने तो बाबा ने ये ब्रह्मा बाबा के लिए कहा था और उनकी बेटी के लिए कहा था अम्मा मरे।
हम्म।
मुरली सुनना दीदी, मुरली।
मुरली सुनना, मुरली मिस नहीं करना।
मुरली मिस नहीं करना।
ज्ञान का हलवा
नहीं नहीं,
अच्छा।
खाना।
मुरली मुरली मिस नहीं करना वो नहीं था। जब
सदा खुश रहने की बात है।
जब ये
दुख में या सुख में, दुख में या सुख में ज्ञान का हलवा।
कन, हाँ वो बात राइट है। कंटेक्स्ट ये था कि जब जसोदा मैया मतलब ब्रह्मा बाबा की युगल, तो वो शरीर छोड़ा तो उस निर्मल शांता दादी बेटी थी ना, तो बाबा ने निर्मल शांता दादी को बोला अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, मतलब ऑलवेज एक रस थी, खुश नष्ट मोहा। और बाबा की थी बीवी, बीवी मरे तो भी हलवा खाना। <laughs> मतलब बाबा ने उस कंटेक्स्ट में इसको कहा था। तो देहधारी के अम्मा मरे तो भी हलवा खाना, एक बाप की याद से ही कमाई है। अब हम शिव बाबा के बच्चे, उनसे वर्षा लेना है। इस समय बाप को याद नहीं किया। जसोदा माँ होती थी बिहार कुंज दादी के साथ सेवाओं में, वहां होती थी, तो उनसे वर्षा लेना। इस समय बाप को याद नहीं किया तो फिर बहुत पछताना पड़ेगा, रोना पड़ेगा। विश्व के मालिक बनने वालों को रोने की क्या दरकार है? तुम बाप को भूलते हो तभी माया थप्पड़ लगाती है। इसलिए बाबा बार बार समझाते हैं कि बाप को और वर्षे को याद करो। अमरनाथ ने अमर अमरनाथ ने अमरपुरी में एक पार्वती को बैठ तो कथा अमर कथा नहीं सुनाई होगी, जरूर बहुत होंगे। अमर कथा सुनाई, एक को बैठ सुनाएंगे क्या? अब कल जैसे भाई जी आए थे तो भी फिर कितने आए, क्योंकि भाई नाम के अकॉर्डिंग आ जाते, क्लास सुनी हुई होती है। तो फिर शंकर जी ने अगर कथा सुनाई तो एक को सुनाई होगी का? <laughs> एक आत्मा भी देहधारी भी यहाँ आती है तो सौ लोग इकट्ठे हो जाएंगे, नहीं हो जाएंगे? एक को कैसे सुनाई फिर बैठ के? वो भी शंकर जी ने सुनाई। तो बाबा कहते एक को थोड़ी सुनाई होगी, जो भी मनुष्य मात्र सबको बाप समझाते हैं। अब बच्चे पतित मत बनो। आज बाबा फटाफट स्विच ऑन कर रहे, कभी ये पॉइंट फिर ये पॉइंट फिर ये पॉइंट। पहले चालीस हजार वर्ष बोल दिया, फिर इमीडिएटली नेक्स्ट स्टेटमेंट में त्रिमूर्ति बोल दिया। तो अभी अमरनाथ चल रहा है। अब बाबा कहते बच्चे अब पतित मत बनो, ये अंतिम जन्म पवित्र बनो। वहां स्वर्ग में कोई विकार होते ही नहीं है। क्यों बाबा कहते हैं अंतिम जन्म में पवित्र बनो? संस्कार पवित्रता का बनाना है। जितने पवित्रता का संस्कार होगा ना, केवल वो ये नहीं कि बस पवित्र रह गए, संस्कार हो जाएगा ना, तो फिर ऑटो फिर उतना ही ज्यादा वहां रहेंगे। तो बाबा कहते स्वर्ग में वहां कोई विकार ही नहीं होते। अगर वहां भी विकार होता तो फिर स्वर्ग और नर्क में फर्क ही क्या हुआ? देवी देवताओं की महिमा गाते, सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण। भगवान आकर भगवान भगवती बनाएंगे ना, सिवाय भगवान के कोई बना न सके। पीएचडी हमें बनना है तो वो थीसिस किसके अंडर में लिखते हैं? हम्म? बोलो भाई सुषमा बहन, जो पीएचडी बनना है तो, तो थीसिस भी पीएचडी के अंडर में होना पड़ता है। ऐसा ही है ना दीक्षा बहन, ऐसे नहीं चल सकता। तो भगवान भगवती बनना है, कौन ट्रेनिंग देगा? <laughs> भगवान देगा। गाया भी जाता है भगवान भगवती की राजधानी, यथा राजा रानी तथा प्रजा भी वहां होगी। मास्टर गॉड बाबा बना रहे हैं ना हमको, मास्टर भगवान, भगवान नहीं मास्टर गॉड। भगवान तो एक ही गाया भी जाता है, भगवान भगवती की राजधानी। परंतु भगवान भगवती कहा नहीं जाता, इसलिए कहा जाता है आदि सनातन देवी देवता धर्म। ये किसको पता ही नहीं। इनकी ब्रह्मा की आत्मा को भी बाप समझाते हैं। एक बाप की एक दादा की दो आत्माएं हैं ना यहाँ। एक आत्मा चौरासी जन्म लेती है, दूसरी आत्मा पुनर्जन्म रहित है। बाप कभी पुनर्जन्म नहीं लेते हैं, एक ही बार आकर सारे विश्व को पवित्र बनाने के लिए हमको राजयोग सिखाते, एक ही बार आते। बाप तुमको समझाते, मैंने इनमें प्रवेश किया है, ये चौरासी जन्म भोग आए हैं, अब इनके बहुत जन्मों का ये अंतिम जन्म है, अब मैं निराकार हूँ, मैंने इनमें, मैं निराकार हूँ तो कैसे आकर बच्चों को समझाऊं, राजयोग कैसे सिखाऊं? निराकार हूँ, मुझे आपको समझाना है, पॉइंट ऑफ लाइट, और तुम आत्माओं को मुझे समझाना है, तुम आत्माएं शरीर में हो। अब ऐसी निराकार आ जाए मेरे सामने तो क्या हो जाएगा? ऐसे ही सामने पॉइंट ऑफ लाइट आ जाए मेरे सामने, मैं बैठी हूँ अचानक, तो क्या हो जाएगा? वेरी लाइकली इमोशंस है, डर ही जाएंगे, भागेंगे पहले थोड़ा। कोई बहुत भक्ति भाव वाला होगा तो शायद सोच लेगा, नहीं तो ऐसे तो डरेंगे।
सुन थोड़ी पाएंगे। और चलो वो आएगा सुनाएगा तो कितना मुझे एक स्टेटमेंट बोलेगा, ये चार पेज बोलेंगे क्या? ऐसे चार पेज बोल सकते हैं? अच्छा चार पेज बोल भी दे, मुझे याद कितना रहेगा? उसने तो चार पेज सुना दी, मुझे याद कितना रहेगा? तो इतने वैल्यूएबल स्टेटमेंट्स मैं वैसे ही भूल जाऊंगी और मैं अकेली रहूंगी और साथ में तो कोई है नहीं। और फिर एक एक के पास जाके चार चार पेज बोलेगा। <laughs> कितनी अनसर्टन बातें हैं ना कि भगवान ऐसे के आ जाएगा, ऐसे कैसे आएगा? तो बाबा कहते हैं कि वो कोई प्रेरणा से तो देंगे नहीं। पहले कहाँ गया है? तो बाबा कहते हैं प्रेरणा से राजयोग सिखा न सके। बाप तुमको समझाते मैंने इनमें प्रवेश किया है, ये चौरासी जन्म भोग आए हैं। कृष्ण भगवान वाच तो हो न सके, वो कैसे आ सकता है? वो तो है ही सतयुग का प्रिंस, सोलह कला संपूर्ण, फिर त्रेता में होते चौदह कला संपूर्ण, फिर द्वापर में कृष्ण को क्यों ले गए हैं? उनको तो पहले आना चाहिए। बाप समझाते हैं पहले बाप को याद करो, नहीं तो माया एकदम थप्पड़ मार देगी। छुई मुई का एक झाड़ होता है ना, हाथ लगाओ तो मुरझा जाए, मिमोसा प्लांट छुई मुई, तो क्या हो जाएगा? छुई मुई नहीं, बाबा हमेशा कहते हैं छुई मुई, छुई मुई का नेचर मालूम है किसका नेचर है?
सेंसिटिव नहीं होना, सेंसिबल सेंसिटिव नहीं होना है,
फीलिंग।
हाँ, फीलिंग में आना, राइट।
सेंसिबल होना है।
थोड़ा सा कुछ कहा बस फीलिंग में आ गए,
बहुत सेंसिटिव।
बहुत फील हो गया। Sensitive nature, yes, very sensitive. तो पेरेंट्स क्या कहते हैं, इसको तो मैं कुछ बोल ही नहीं सकता हूँ, बोलो और बहुत एकदम सेंसिटिव नेचर, सेंसि छुई मुई का नेचर है, बाबा हमेशा कहते हैं। और सेंसिटिव नेचर ही प्रूफ करता है। इतना सा बोल दिया, ये काम है ना ठीक से नहीं किया, बस फील किया, फील किया मतलब या तो अंडर डिमोटिवेट हो गए, अंडर कॉन्फिडेंट हो गए, या फिर ऐसे ही बोलता रहता है ये तो ईगो। छुई मुई मतलब ही देह अभिमान, जितना ज्यादा देह अभिमान है ना उतना छुई मुई नेचर है। चाहे वो अंडर कॉन्फिडेंट हो जाए, अरे होना, हाँ गलती हुई हमसे, सबसे गलती होती है, बस एक्सेप्ट किया इजीली और नेक्स्ट टाइम चेंज नहीं किया, न स्वयं के प्रति दूसरा इंप्रेशन किया, न बोलने वाले के प्रति दूसरा इंप्रेशन किया कि ये तो मुझे बोलते ही रहते हैं।
इसको कहेंगे नो छुई मुई। किसी का है छुई मुई, उसको चाहे मूडी कह दो दुनिया के आम भाषा में, ये स्पिरिचुअल लैंग्वेज है छुई मुई। हाथ लगाओ तो मुरझा जाए, तुम्हारा भी ऐसा ही हाल होता है। कब बाप को याद नहीं किया और खलास, गीत में भी सुना ना, बचपन के दिन भुला नहीं देना, बचपन वाला दिन है। बाप को भूले तो कहाँ ना कहाँ चोट लग जाएगी। बाप कहते तुम हमारे बच्चे हो ना, यह शरीर से, शरीर तो विष से पैदा हुआ है, वह इनके लौकिक माँ बाप है, यह तो है पारलौकिक बाप, और इनको फिर अलौकिक बाप कहा जाता है। यह हद का था फिर बेहद का बन गया। अभी देखो ये लौकिक बच्ची निर्मल शांता बैठी है, बाबा के सामने थी निर्मल शांता, ये लौकिक भी है निर्मल शांता दादी। भाई दिखाना अजय भाई सबको, अगर सबको पता नहीं है, कई नयों को पता भी नहीं है ना निर्मल शांता दादी, दिखाना। और दूसरा है ये शांतामणि दादी है, हम्म, इनका भी बताना है आज, निर्मल शांता दादी। तो बाबा कहते हैं वह ये लौकिक भी है, अलौकिक भी है और पारलौकिक भी है। लौकिक, अलौकिक, पारलौकिक। शिव बाबा की तो बच्ची है, ब्रह्मा पिता की भी बच्ची है, लौकिक में भी ब्रह्मा बाबा की बेटी थी। और दादी कहती थी मेरे तो चार फादर हैं, ब्रह्मा बाबा मेरे चार है, क्योंकि सतयुग में भी उन्होंने फिक्स कर लिया, मैं मैं तो विश्व महाराजन की बेटी बनूंगी। <laughs> वहां सतयुग में हम गए थे कैलकाटा 2005 में, उस समय दादी थी निर्मल शांता दादी, बांगुर एवेन्यू में होती थी। तो बाबा कहते कितना फर्क है, एक बाप का बनना मासी का घर नहीं है, ऐसे बाप से संबंध जोड़ना है, टाइम लगता है। शिव बाबा की याद में रहना बड़ी मेहनत है। कई पचास वर्ष में रहने वाले भी देखो सारा दिन शिव बाबा को याद भी नहीं करते, ऐसे भी है। ये है निर्मल शांता दादी। सबने देखा जो नए नए हैं।
सफाइयाँ कर करके गले पागल हो जाते हैं।
ब्रह्मा बाबा,
ये हमेशा कहती ये
ब्रह्मा बाबा, हाँ
ये जब भी जाते सबको कहती थी कि वह थ्री इन वन।
हाँ, three in one, right,
<laughs> Brahma Baba ने ये बोलते तीन
हाँ
three in one है।
तीन बच्चे बाप है।
बुक है छोटी सी थ्री इन वन की बड़ी अच्छी।
हाँ, थ्री इन वन की एक बुक भी है, जरूर पढ़ो।
बुक बहुत बहुत इंटरेस्टिंग।
हाँ, मतलब तीनों बाप का उन्होंने अनुभव किया है, ब्रह्मा बाबा ऐसा लौकिक फादर में भी। बहुत अच्छी बुक है। तो बाबा कहते हैं कि न एक बाप का बनना मासी का घर नहीं है, ऐसे बाप से संबंध जोड़ना है, टाइम लगता है। शिव बाबा की याद में रहना बड़ी मेहनत है। कई पचास वर्ष में रह, वर्ष से रहने वाले भी सेंटर, मतलब सेंटर पे रहते हैं, शिव बाबा को याद भी नहीं करते, ऐसे भी है। और सबको भूल एक को याद करना बहुत बहुत क्या है, डैश। सबको भूल एक को याद करना बहुत बहुत मेहनत है। कोई एक परसेंट याद करते, कोई दो परसेंट, कोई आधा परसेंट भी मुश्किल याद करते, बड़ी भारी मंजिल है। तो बाप समझाते हैं बच्चे बार बार बचपन को नहीं भूलना, <laughs> बचपन को नहीं भूलना, ठीक है ना। कोई अपने ये दिन मत भूलो कैसे जन्मे बाबा के बच्चे बने। चाहे जूम पे क्लास कर रहे, पर क्या मौज है, क्लास के दिन मौज है कि सत्युग के दिन मौज के दिन है। हम्म, कितना अच्छा, ये भी कितना अच्छा जीवन है, बाबा सामने है। शिव बाबा तो नहीं रहेगा ना, चलो ठीक है सतयुग में सब रहेंगे, शिव बाबा तो नहीं रहेगा। तो बाबा कह रहे ये बचपन के दिन भुला न देना। बाप से स्वर्ग का वर्षा मिलता है। तुम जानते हो हम जीते जी मरकर बाप के आकर बने हैं नई दुनिया में जाने के लिए, तो तुम्हें स्थायी खुशी रहनी चाहिए। ओहो, हम डबल सिरताज बनेंगे। मनुष्य थोड़ी जानते कि सतयुग में इन देव, देवताओं को सोलह कला संपूर्ण और चौदह कला संपूर्ण क्यों कहते हैं, कुछ भी नहीं जानते। ये भक्ति मार्ग के शास्त्र और फिर भी बनेंगे। ये हठयोग, तीर्थ यात्रा आदि सब फिर होंगे, परंतु इससे क्या होगा? क्या हेवन में जाएंगे? नहीं। बहुत रिद्धि सिद्धि से काम करते हैं, रिद्धि सिद्धि वाले बहुत है। हजारों मनुष्य मनुष्य उनके पिछाड़ी पड़े रहते पड़ते रहते हैं। रिद्धि सिद्धि से बहुत घड़िया आदि चीजें चीजें निकालते हैं। ये थोड़ी समझते हैं कि ये अल्पकाल के लिए सब है, इसमें बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। यह रिद्धि सिद्धि आदि सीखने की भी किताब होती है। इनका पूरा बहुत पातंजलि योग दर्शन है, उसमें बहुत कुछ है ऐसे रिद्धि सिद्धि की बातें करो तो। मैंने स्टार्ट किया था, एडवेंचरस का था, तो कुछ सिद्धियां मिली भी, ऐसा भी हुआ। लेकिन फिर सो फिर देखा मैंने कि जो स्टार्ट ही थोड़ा किया था कि इससे इच्छा ही बहुत बढ़ने लग गई। मतलब क्योंकि प्राप्ति होती है ना, फिर और इच्छा और इच्छा, इच्छाओं की लिस्ट ही होती थी साथ में, कुछ फायदा नहीं।
छोड़ दिया सब। कितने लाखों मनुष्य उनके पिछाड़ी पड़ते हैं। तुम बच्चे जानते हो हमको बाबा से स्वर का वर्षा मिलता है। इन आंखों से जो कुछ देखते हो वह नहीं रहेगा। बाप समझाते तुम अशरीरी आए थे, फिर शरीर सात पाठ बजाया। अगर चौरासी लाख का हिसाब किताब बताए तो बारह मास लग जाए। चौरासी लाख, ये तो चौरासी जन्म का हिसाब किताब बताया तो एटी फाइव इयर्स हो गए। अगर चौरासी लाख का हिसाब बताना हो बाबा को जन्मों का, मतलब
तो एक जन्म लग जाएगा।
नहीं, एक जन्म तो एटी फाइव इयर्स तो वैसे ही लग गए। मतलब एक जन की चौरासी लाख है तो पूरे कल्प की आयु कितनी होगी फिर? तो पूरे कल्प का हिसाब तब बताना हो तो कितने लग जाएंगे? सूर्यवंशी है तो चंद्रवंशी नहीं, सूर्यवंशी घराना पूरा हुआ फिर चंद्रवंशी बने। बहुत ज्यादा सीरियल चलती है ना, उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। दो तीन घंटे फिल्म चले बहुत ठीक है, उसकी वैल्यू है। अभी तुम जानते हो हमें ब्राह्मण वंशी फिर देवता वंशी बनना है, इसलिए हम पढ़ाई पढ़ रहे हैं। फिर सीढ़ी नीचे उतरते उतरते वैश्य शूद्र वंशी बनेंगे। अभी अपने चौरासी जन्मों की स्मृति आई है, ये चक्र भी याद करना पड़े। बाप को याद करने से एवर हेल्दी एवर वेल्दी बनेंगे, पाप कट जाएंगे। और चक्र को जानने से, बाप को याद करने से एवर हेल्दी एवर वेल्दी बन जाएंगे। चक्र को जानने से
चक्रवर्ती राजा बनेंगे।
राजा बन जाएंगे।
चक्रवर्ती। पूरे चक्र को जानना बहुत जरूरी है, इसलिए हमने नयों के साथ ये बहुत ज्यादा चक्र कराया, क्योंकि वो जानेंगे तो कुछ फायदा है, चक्रवर्ती राजा बनेंगे। तो बाबा कहते हैं तुम जानते हो ये पुरानी दुनिया कब्रिस्तान बननी है, कुछ भी नहीं रहेगा, खत्म हो जाएगा। राम गयो रावण गयो, उनको उनका बहु बहु परिवार, मतलब सब चले जाएंगे। राम का कितना छोटा परिवार होगा सतयुग में, अभी रावण का कितना बड़ा परिवार है। बच्चे जानते कि राजधानी स्थापन हो रही है। हर बात में पुरुषार्थ फर्स्ट। बाप पुरुषार्थ कराते हैं ना, बाबा का, बाप का सुख मिलता है ना। देखो बाबा का सुख जिन आत्मा को मिलेगा उसका सिम्टम होगा, उसको और कहीं सुख नहीं भासेगा। अगर मुझे और जगह सुख की भासना, मतलब क्रेविंग वाली सुख है ना, खुशी है, हम सुख नहीं ले रहे हैं कोई चीज का। कई कहते हैं देखो बाल बच्चों का सुख ले रहे हैं हम, पोतरे धोतरे का सुख ले रहे हैं, तो इसका मतलब वो डिपेंडेंसी क्रिएट कर रहे हैं। सुख हमें बाबा से लेना है, खुश हम सब जगह रहते हैं। सुख और खुशी में डिफरेंस है।
तो ये बा, बाबा कहते हैं। तो जिस बाप से अथाह स्वर की बादशाही मिलती है, क्या उनको याद नहीं करेंगे? बाप स्मृति दिलाते बच्चे तुम स्वर्ग के मालिक हैं, मालिक थे, अब फिर से पुरुषार्थ कर स्वर्ग के मालिक बनो। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप
हम रूहानी
हम रूहानी बच्चों
दादा को याद
बच्चों की
की बाप दादा
प्यार
रूहानी बाप
को good morning.
नमस्ते, good morning, thank you Baba.
Thank you Baba. Morning और नमस्ते। Thank you बाबा।
अच्छा, पहला पॉइंट है, कभी भी किसी भी बात में आज अंडरलाइन करना है, छुई मुई नहीं बनना है।
शुक्रिया।
पक्का? सब पक्के? मोनिका बन एकदम पक्का। कुछ भी कह दे, वैसे कोई कुछ कहेगा नहीं, छुई मुई नहीं बनना है। ईश्वरीय बचपन को भूल मुरझाना नहीं है। इन आंखों से जो कुछ दिखाई देता है उसे देखते भी नहीं देखना है। छुई मुई बनते हैं ना, फिर बातचीत नहीं करते हैं, फिर मैसेज नहीं देखेंगे, फोन नहीं उठाएंगे, बड़े उसके अच्छे अच्छे सिम्टम्स है। फिर छुई मुई। दूसरा है, एक बाप की याद में ही कमाई है, इसलिए देहधारियों को याद कर रोना नहीं है। बाप और वर्षे को याद कर विश्व की बादशाही लेनी है। बाप और वर्षे को याद कर विश्व की बादशाही लेनी है। वरदान है नॉलेज की लाइट माइट द्वारा कमजोर संस्कारों को समाप्त करने वाले शक्ति संपन्न भव। नॉलेज से अपने कमजोर संस्कारों का मालूम तो पड़ जाता है, और जब उस बात की समझानी मिलती है तो वो थोड़े संस्क-, वो संस्कार थोड़े समय के लिए अंदर दब जाते हैं, लेकिन कमजोर संस्कार समाप्त करने के लिए लाइट और माइट के एक्स्ट्रा फोर्स की आवश्यकता है। इसके लिए मास्टर सर्वशक्तिवान, मास्टर नॉलेजफुल के साथ साथ चेकिंग मास्टर बनो। अच्छा, ये बहुत अच्छा है, चेकिंग मास्टर। नॉलेज द्वारा स्वयं में शक्ति भरो, मनन शक्ति को बढ़ाओ तो शक्ति संपन्न बन जाएंगे। कितना डीप पॉइंट है। अभी हमने मुरली सुनी, छुई मुई का संस्कार नहीं होना चाहिए, तो आज के दिन तो नहीं होगा, या अगर कोई कह भी दिया तो नहीं करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो देह अभिमान, उसका रूट कॉज देह अभिमान है, तो वो वापस वो देह अभिमान नहीं गया ना, एक दो दिन चलेगा फिर वापस वो ऊपर आ जाता है। इसलिए बाबा ने कहा बहुत अच्छा है। तो आज का व-, सम्मान रहेगा चेकिंग मास्टर। <laughs> नॉलेज में मास्टर सर्वशक्तिवान वो सब तो है, चेकिंग मास्टर करो। कौन सा ये सिम्टम आया तो उसके पीछे का संस्कार कौन सा है। इनफैक्ट आज शाम को जो योग होगा वो संस्कार दहन का योग होगा, बर्निंग ऑफ संस्कार। ये वाला, ये वाला हम समझेंगे कैसे करना है। स्लोगन है, जहां सर्व प्राप्तियां है वहां प्रसन्नता है, जहां सर्व प्राप्तियां है वहां प्रसन्नता है। आज का अव्यक्त इशारे, मन कल का भी है ना, मन को पहले परमधाम लेके जाओ, फिर सूक्ष्म वतन में, फिर फरिश्तेपन को याद करो, फिर पूज्य पद याद, पूज्य रूप याद करो, फिर ब्राह्मण रूप याद करो, फिर देवता रूप याद करो। पांच स्वरूपों का अभ्यास सारे दिन में चलते फिरते ये पांच मिनट की एक्सरसाइज करते रहो। इसके लिए मैदान नहीं चाहिए, दौड़ नहीं लगानी है, न कुर्सी चाहिए, न सीट चाहिए, न मशीन चाहिए, सिर्फ शुद्ध संकल्पों का स्वरूप चाहिए। चलते चलते जैसे नहीं याद आ जाता है, देखो हम यहाँ रहते थे या पहले कैसे करते थे, ऐसे इसी तरह ले जाओ। परमधाम, पांच स्वरूप, फर्स्ट परमधाम, सेकंड देवता स्वरूप, फिर पूज्य स्वरूप, मतलब फिर सतयुग त्रेता याद करो, फिर द्वापर में हमारा मूर्ति का स्वरूप, पूज्य स्वरूप, फिर फोर्थ है ब्राह्मण स्वरूप, अभी बाबा के बच्चे, फिफ्थ है फरिश्ते स्वरूप। ये पांच स्वरूप है। मन को शक्तिशाली बनाने के लिए, सदा खुशी व उमंग उत्साह में रहने के लिए, उड़ती कला का अनुभव करने के लिए रोज ये मन की ड्रिल एक्सरसाइज करते रहो। जब संकल्प शक्ति कंट्रोल में न आए तो उसे अशरीरी भव का इंजेक्शन लगा दो। व्यक्त में रहते अव्यक्त में उड़ना सीखो। ये पूरा ये अव्यक्त इशारे भी इसी का है, अव्यक्त में। अच्छा, तो अभी हम अनाउंसमेंट, आज क्विज है, करते हैं।